कि कर पूरे बईया मनमाने कि कर पूरे बईया मनमाने हुई पकडी में तो दिवाने उननी सर से सर सर के तक से धर के जिया कर पूरे बईया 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 कर लिड़्ा कर पूरे बईया कर पूरे बईया कर पूरे वच् беспित कर थारबलक आपला क्म कर आप पूरे विद्या कर पूरे बईयू कर अबठार अबाब जी जो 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 सुनेगा बबाजी पोल्गं का पती अभी मानी करेता है साधा मनो मानी अबाद पती ने सबक सिखाया करते हैं चर्चा सभी अबाद फिर आयाना आयो ध्या में कभी फिर आयाना आयो ध्या में कभी फिर आयाना आयो ध्या में कभी महाराज दिलीव दिलीव की जो एउत्या के राजा हुए आयो ध्या में राज कर रहे हैं एक दन सथानन उनके राज में आया और राज उनके राज में आया प्रामन का वेस बना के नकली बाबा बन के आया या ये नकली बाबा जोडी नहीं थी उसके पास और माराज माराज के ज़ो नार्या थी महहलों में वहां पहुँचा कि जाने कि दिनों को ही जाके उसे ने है छला कि जाने कि दिनों को ही जाके उसे ने सोचा सपुने में नहीं कभी किसी का उसने भला ही नहीं सोचा लेकिन जब आयोध्या में आया तो मने उसके ये चोर छिपा है मने उसके ये चोर छिपा है और चोर छिपा तो कर क्या रहा है क्रत उसका नहीं दे को छिपा है उसका करत तो सभी जानते रारा को को नहीं जानता तो बाबाजी जानते जानते जाएंगे तो सुनाते जाएंगे ये पहला ही चेकर है ये क्यावन का कुद्राइं बैठ हुई है और ये रोनक जोईलर्स प्रफ्राइटर हमारे गुलाब चंद्र जी आपकी तरफ से ये क्यावन एक सो एक मुद्राएं और ये बहुत बहुत अन्वादे में पचास जमा है हाँ सुनाए दरी है अभी बोल दोंगी कुछ लिखके देतों सुनाए नहीं दरी है सुनेगे राजा दिलीब ने एक बार रावण को पचाना तो राजा दिलीब के पूरा राज जब तक चला तब तक रावण अयोत्या में नहीं आ सका दूसरा राज दूसरा राजा हुए माराज रगू एक बार रगू के राज में भी रावण आया लेकि जब राजा रगू ने बान चलाया तो बाबा जी राजा रगू ने बान संधाना भागा है लंका तभी थेरे आया ना आयोत्या में नहीं जब तक महराज रगू का राज चला तब तक रावण आयोत्या में नहीं आ पाया उसके बाद जब राजा रगू का राज बड़े बिया राजा दूसरे आ गए तो रावण फिर आया सुनेगा सुनेगा अज के बहुनों से सुनो ऐसा लंके से घेरा सबाद सुनेट अज का जब राज हुआ तो दसाना महराज आज के राज में आया और जब आया तो आया तो महराज आज ने क्या किया सुने ना जब आज के पहणों से सुनो ऐसा लंके से घेरा कैसा घेरा सारी से ना कैसे तो जाकर लंका में गिरा राजा आज ने जब पान चलाया तो जाकर के लंका में गिर गया बड़े बियतो कभी ऐसी दसाना देखी मिली धूल में सारी सेखी कभी ऐसी दसाना देखी मिली धूल में सारी सेखी बबाजी सूर्बंस से नातिक काया कहते ये अनुभवी जब तक राजा आज का राज चला फिर आया ना आयो ध्यामे कभी जब तक राज ये अनुभवा ध्यामे कभी आजा धिया जी आपके करकमनों से एक स्वे पत्मुद्राएं हैं जब तक राज चला दिलीप का चला दुबारा नहीं आया रगू का चला दुबारा नहीं आया जब तक राज चला दुबारा नहीं आया और आखी तकड़ा बड़ी जंदी में सुनिये अखी तकड़ा सुनिये धाम साकेत का सुनिये तो आरे उससे ना खुला आखी कि दिलीप के सब्सक्राख के लोगें ये हप शर्चाई और कि रामा सभी से टेक्स लेता था मारा दसरत से का कर चाहिए मारा दसरत ने का कर जरूर दूगा लेकिन एक सर्थ है कि पहले मेरी अयोध्या का दर्वाजा खोल के दिखा दे तो मैं तुझे बिना कहे कर दूगा और रामा ने बहुत कोसेस कर ली मारा दसरत ने जब दर्वाजा बंद कर दिये तो धाम साकेत का सुनूए तुहारे उससे न खुला हारे सुवारे की ऐसी पाया दे खोल न खुला और उसने कहाँ अब मैं तुम्हारे कुल की लाज को ले जाओंगा बड़े बिया जानकी का हरन करके ले गया लेके राम जी आए तो जब धरती पान पुगारा तो मन जरूप ए धारा जाके राम बड़े रण में संधारा और भरके तेके तभी बबाजी जब राम जी ने मार दिया फिर आया आयो जामे तो फिर आया जाना आयो जामे कभी पुले राम प्रकार की जामे बबाबा ये जोगन है आपाजी आने आपे समक्स आया